सात्यों पिछले वर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे, उसी समय भारत में कोरोना वाइरस के खिलाब प्रभावी वैक्सिन के लिए काम शुरू कर दिया था। हमारे वैज्यानिकों ने दीन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाश्यों के लिए वैक्सिन्स विख्षित किये हैं। आज दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सिन भारत में हैं। भारत की कोल्ड चेन व्यवस्ता के अनुकुल वैक्सिन हमारे पास हैं। इस प्रयास में हमारे प्रावेट सेक्टर ने इनोवेशन और एंटरप्राइज की भावना का बहतरीन प्रदशन किया है। वैक्सिन की एप्रूबल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट ट्रैक पर रखने के साथ ही सभी साइन्टिफिक और रेगुलेटरी मदद को बढ़ाया गया है। यह एक टीम एफट है जिसके कारण हमारा भारत दो मेड इन इंडिया वैक्सिन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभियान शुरू कर पाया। टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोर दिया गया कि जादा से जादा छेत्रों तक जरुरत मन लोगों तक वैक्सिन पहुँचे। दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले दस करोड फिर ग्यारा करोड और बारा करोड वैक्सिन डोस दिये गए हैं। आज कोरोणा से इस लड़ाई में हमें होसला मिलता है कि हमारे हेल्थ केर वरकर्स, फ्रंट लाइन कोरोणा वारियर्स और सीनियर स्टिजन्स के एक बड़े हिस्से को वैक्सिन का लाब मिल चुका है। साथियों, कल ही वैक्सिन को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है। एक मई के बाद से अठारा वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वैक्सिनेट किया जा सकेगा। अब भारत में जो वैक्सिन बनेगी उसका आधा हिस्सा सीधे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा। इस बीच गरीबों, बुजरगों, नीबने मद्यमबर के लोग, मद्यमबर के लोग, 45 वर्स की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो वैक्सिन कारकम चल रहा है वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा। पहले की तरह ही सरकारी अस्पतालों में मुप्त वैक्सिन मिलती रहेगी जिसका फायदा जैसा मैंने कहा हमारे गरीब परिवार हो, हमारे मद्यमबर, निम्मद्यमबर के परिवार हो, वो उनका लाब उठा सकेंगे। साथियों, हम सभी का प्रयास जीवन बचाने के लिए हैं और जीवन बचाने के लिए तो है ही प्रयासे भी यह है कि आर्थिक गतिविधियां और आजिवी का कम से कम प्रभावितो प्रयास का तरीका यही रखा जाए। वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आयू के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्क फोर्स है उसे तेजी से वैक्सिन उपलब्द होगी। राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी। मेरा राज्य प्रशासन से आग्र है कि वो स्रमीकों का भरोसा जगाए रखे। उनसे आग्र करे कि वो जहां है वही रहे राज्यों द्वारा दिया गया ये भरोसा उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जी सहर में है वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सिन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा।